जय भीम साथियों, एक बार फिर से मैं आज बहुजन कवि माननीय विन्देश्वरी भारती लहर जी से आप लोगों को अवगत कराएंगे। Samyak Record में आपका स्वागत है सर।
बहुत बहुत साधुवाद।
हम आप एक युवा कवि हैं, तो हम चाहेंगे कि इस सरकार में जो आजकल के युवा रोजगार बेरोजगार घूम रहे हैं और रोजगार के लिए दर दर ठोकरें खा रहे हैं, तो आप उन युवाओं के पीड़ा को, दुख दर्द को आप समझते होंगे। तो मैं चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को उन युवाओं के दुख दर्द के बारे में कोई अपना दो शब्द कहें।
देखिए, युवा तो युवा है और हमारे देश में बेरोजगार किसान, ये जो युवा बेरोजगार किसान, दुकानदार, हर आदमी परेशान है। जो पढ़ रहा है बंदा उच्च शिक्षा के लिए, वो भी अब दर दर भटक भटक रहा है। आसानी से उसको ये सारी चीज़ें नहीं मिल पा रही हैं। किसान है, किसान के मामले में देखिए कि अनाज इतना मेहनत से पैदा करता है, गाय सांड ये सारी चीज़ों से रखवाली करने के बावजूद उसके घर पर अनाज जाता है। जब बचता है तब जाता है, और जब वो सोचता है कि किसान के पास वही एक माध्यम है कि अगला खेती उसी के पूंजी से करे। होता यह है कि एक तो अगर कहीं चूक गया तो खेत से ही साफ, लेकिन इत्तेफाक अगर वो अनाज घर पर भी आ जाता है तो मार्केट वैल्यू ये किसी से छिपा नहीं है। मार्केट में ये उसकी वैल्यू होती है कि अगर उसको जोड़ा जाए तो उसकी जो मजदूरी है, उसका खाद है, उसका जुताई है, उसका जो मेहनत है, तो हमें लग रहा है कि वापसी कुछ नहीं मिल पा रहा है। ये एक दिक्कत है। उनके दर्द को सरकार को समझनी चाहिए कि जो लागत लगी है उसका मजदूरी कम से कम उसका दो गुना तो होना ही चाहिए कि अगर एक गुना दोबारा पूंजी में लग, खेती में लग जाए तो कुछ बचत हो जाए जिससे उसका परिवार चल सके। ये सारी चीज़ें, ये नीति, ये सारी नीतियाँ नहीं बनाई जा रही हैं और जो आवाज़ उठाता है कहीं ना कहीं उसको भी दबाने का काम किया जाता है, उसकी आवाज़ को बंद करने का काम किया जाता है। 2017 में जब सरकार आई तो एक बहुत बड़ा अभियान चला था कि जनधन योजना में खाता खुलवाइए। लोगों ने लाइनें लगाकर, जिस तरीके से नोटबंदी में लाइनें लगाकर लोग पैसा जमा किए थे, उसी तरीके से जनधन खाता खुलवाने में लोगों ने बहुत ज़्यादा मतलब खुश थे कि हम खाता खुलवा लेंगे भैया और इसमें पैसा आएगा, ऐसा आएगा, वैसा आएगा, पंद्रह लाख आएगा, ये आएगा, वो आएगा, काला धन आने वाला है, उत्तर से आने वाला है, दक्षिण से आने वाला है। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें, हाहाकार मचा हुआ था। लेकिन आखिरी में हुआ क्या, ये तो पूरा देश देख रहा है।
आप सही कह रहे हैं।
तो इन्हीं सारी घटनाओं को लेकर मैं किसान, युवा बेरोजगार, छात्र छात्राएं, हर लोगों को पीड़ा को देखते हुए कुछ लाइनें हमने इकट्ठा की है सरकार की नीतियों को लेकर। और इसके पहले भी बहुत सारी चीज़ें हमने आपके इस Samyak Record के माध्यम से लोगों तक पहुंचाने का प्रयास किया है। काफ़ी लोगों ने देखा, काफ़ी लोगों ने सराहना किया। और देखिए, सही को सही कहने में अगर आप हिचकिचा रहे हैं तो फिर आपके शिक्षा का कोई महत्व नहीं है, कोई अर्थ नहीं है। तो जो सही है वो सही है, जो गलत है वो गलत है। तो सरकार की नीतियों पर कुछ लाइनें हैं और मुझे उम्मीद है कि मैंने तो अपने हिसाब से उसको इस तरीके से लिखा है कि जो सही दिख रहा है, जो देखा गया है, आप लोग भी उसको पूरा सुनिएगा, देखिएगा, सही है तो कमेंट करके ज़रूर हमको सूचना दीजिएगा, सूचित कीजिएगा कि जो हमने बातें कही है क्या समाज के लिए हितकर है, सार्थक है या नहीं है। तो कहना है, सब जनधन के खाता खुलवाइन 2017 में, सब जनधन के खाता खुलवाइन, अब ले फूटी कौड़ी न पाइन, अच्छा दिना देखौले हो, चाचा जी के प्रेम ई देखा, चाचा जी के प्रेम ई देखा, हम सबके भरमौले हो, चाचा जी के प्रेम ई देखा, हम सबके भरमौले हो, चाचा जी के प्रेम ई देखा। सब जन धन के खाता खुलवाइन, अब ले फूटी कौड़ी न पाइन, जन धन के खाता खुलवाइन, अब ले फूटी कौड़ी न पाइन, अच्छा दिना दिखौले हो, चाचा जी के प्रेम ई देखा, चाचा जी के प्रेम ई देखा, बानरिया सबके नचौले हो, चाचा जी के प्रेम ई देखा। ये मोहब्बत है। माननीय सरकार जी, सरकार जो चल रहा है, क्या कहा जाता है, दोनों सरकार, डबल गियर का सरकार, डबल इंजन का सरकार।
डबल इंजन का सरकार।
ये डबल इंजन के सरकार में ऐसे भरमाया जा रहा है, घुमाया जा रहा है, कुछ होने वाला नहीं है। कहना है, ये बार ने क्या सोचा था जब ये सरकार आई और इनका जो चल रहा था वादा, वादा को सुनकर, क्योंकि एक योजना चल रही थी मन की बात, सुन सुनकर लोग इतने खुश थे कि समय आएगा तो हम लोग किसी लायक हो जाएंगे। जो युवा थे बड़े खुश थे, लेकिन हुआ क्या, कहना है, सोचल रहले युवा देश के मिल जई हैं रोजगार हो, अरे जवन रहले ऊ हो गईले बैठ के पीटा कपार हो। आज हमारे साथी देखिए बीएड किए हुए थे शिक्षक बनने के लिए, पेट टेट सी टेट बहुत सारी तैयारियां कर रहे थे। कोर्ट ने आदेश दे दि-, दे दिया कि बेसिक टीचर के लिए सिर्फ बीटीसी ही जरूरी है, बीएड को सिलेक्शन नहीं है, वो अयोग्य माने जाएंगे। अब अंदाज़ा लगाइए कितने लोग बीएड करके अब प्रतीक्षा में बैठेंगे। सोचल रहले युवा देश के मिल जई हैं रोजगार हो, जवन रहले ऊ हो गईले बैठ के पीटा कपार हो। मन के बतिया खूब सुनौले, बतिये से वह खूब अघुअौले, बड़ा बड़ा सपना देखौले हो। चाचा जी के प्रेम ई देखा, चाचा जी के प्रेम ई देखा, हम सबके भरमौले हो, चाचा जी के प्रेम ई देखा। और कहना है, मन की बात सुन सुनकर लोगों ने क्या किया, कहना है कि चूसत चूसत लाली पाप के वठवा भैले लाल हो, महंगाई से कमर टूट गए भैले हाल बेहाल हो। भैया जे मोटरसाइकिल ले रहा कि चलो आसानी से चलब, आज पेट्रोल का भाव डीजल का भाव देख ही रहे हैं, आसमान छू रहा है। और ये छोड़िए, आज हरा सब्जी खाने के लिए ये देशवासी तरस रहे हैं, देशवासी जो हैं वो तरस रहे हैं। देख कर अपनी ऐसे कल्पना करते हैं कि टमाटर ऐसे होगा, टमाटर का स्वाद ऐसे होगा। टमाटर का दाम थोड़ा कम हुआ है, लेकिन दो तीन महीने इतना भय हो गया था जनता के दिमाग में कि आज टमाटर देख रहे हैं लेकिन रेट नहीं पूछ रहे हैं कि भैया वही रेट होगा, जबकि सस्ता हो गया। महंगाई से एकदम कमर टूट चुकी है जनता की। होता क्या कहना है कि चूसत चूसत लाली पापू के होठवा भैले लाल हो, महंगाई से कमर टूट गए भैले हाल बेहाल हो। रोजवा रोजगार मिटाइन सिर से ऊपर टैक्स लगाइन, रोजवा रोजगार मिटाइन सिर से ऊपर टैक्स लगाइन, राशन फ्री भेजौले हो। चाचा जी कई प्रेम ई देखा, चाचा जी कई प्रेम ई देखा, बानर ये सबके नचौले हो। चाचा जी कई प्रेम ई देखा, हम सबके भरमौले हो। चाचा जी कई प्रेम ई देखा। और आज इसी बेरोजगारी के चलते जिसके पास परिवार है, खर्च है और आय का स्रोत कुछ नहीं है, ऐसे लोग मेंटली डिस्टर्ब होकर, डिप्रेशन में आकर, बहुत ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी जानें गंवा दी हैं, हत्या मतलब आत्महत्याएं कर ली हैं। मैं कहना चाहूँगा इससे बेरोजगार युवा के लिए जो सरकार जरा सा भी दृष्टि नहीं घुमा रही है कि देश में क्या हो रहा है, कहना है बेरोजगारी के सहना पौले केतनो देहले जान हो, शिक्षा स्वास्थ्य सुरक्षा खातिर रहले सब परेशान हो। बेरोजगारी के सहना पौले केतनो के देहले जान हो, शिक्षा स्वास्थ्य सुरक्षा खातिर रहले सब परेशान हो। यही से यही से अच्छा दिन ना आई है, हक मंगी है जे मारा जई है। यही से अच्छा दिन ना आई है, हक मंगी है जे मारा जई है। लहर का खूब रोवले हो, चाचा जी कई प्रेम ई देखा, चाचा जी कई प्रेम ई देखा, हम सबके भरमौले हो। चाचा जी कई प्रेम ई देखा, बानर ये सबके नचौले हो। चाचा जी कई प्रेम ई देखा, बड़ा बड़ा सपना देखौले हो। चाचा जी के प्रेम ई देखा।
बहुत बहुत साधुवाद। मैं मनोज मौर्या, कैमरामैन राहुल सम्राट के साथ, आप लोग देखते रहे Samyak Record.